आपको गजबंदन के बारे में मालूम है क्या? जी हाँ, गजबंदन का मतलब है कि सारी जो पाटिया है, एक हो रही हैं, ये सारा प्लान जो है, सिर्फ मोधी भाजपा को हरादेगा आपको क्या लगता है, कितने दिन चलेगा ये मागजबंदन? जादा भी नहीं चलेगा, पहली बाद तो जहाँ तक उम्मीद है कि मोधी को हराना असंभाव है कितने भी लोग मिल जाएं साथ में? कितने भी सारी पाटिया एक हो जाएं तब भी मोधी में हराता है आपको ऐसा क्यों लगता है? मुझे लगता भावी प्रधान मंत्री है, पहला प्रधान मंत्री है, जो ऐसा कार रहा है देश के हित्री अच्छा, और मैं आपसे इबा तो पुछन चाओंगी कि ये इतने बड़े महागजबंदन की खिचडी में कि प्रधान मंत्री का चहरा कौन बनेगा? अच्छा, एक बात बताईए, ये जो गट बंदन है, सपोज इसकी अगर सरकार बन भी जाती है, तो कितने दिन टिक पाईगी है सरकार? मेरा ख्याल है बहुत कम दिन चलेगी, पांच साल पूरा करना इनके लिए इन लोगों का, ये लोग का गट बंदन जो बना है, आपको क्या लगता है, कॉमन इंट्रेस्ट क्या है इनके गट बंदन का? मोदी अच्छा क्या नाम काम कर रहा है देश के एकमे, जो आज इतर सतर सालों भी नहीं हुआ, वो पांच में नजर आ रहा है लोगों के. तो अगर एकॉनमी की बात करें, जाए देश की एकॉनमी, देश के लोगों का, तो अगर ये लोग महा गट बंदन की सरकार बन भी जाती है, तो क्या ये सरकार लोगों के लिए हित्मे कुछ अच्छा काम करेंगी? जब सतर साल नहीं कर पा है तो अब क्या हित्में करेंगे पहला प्रदान मंत्री तो पांगरेश का ही हुए थे पंदर्च वाल लाल जी जब से आज तक भी वही की समान चला मर्दूर और दिश्टा चला जा रहा, मर्दा चला जा रहा कोई भी ऐसी सरकार नहीं आई है जो कि ठोड़ा गरीब आदियों के बारें कोचे लेकिन प्रदान मंत्री जी नरेंद्र मोधी है जो कि आज तक नहीं है वो कर रहे है वो पारत में उत्तर प्रदेश में कई जगा भीहारों में कर रहे हैं किजे कर रहे हैं जो कि नई नई देखने को मिल रही है